आज हम बनाएंगे गोभी आलू की ये मसालेदार बहुत ही स्पेशल सब्ज़ी। स्वागत है आपका Swadya Rasoi में। तो चलिए ये टेस्टी सब्ज़ी बनाते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिए हैं आलू, जिनको मैंने छील कर धोकर अच्छी तरह और काट लिया है छोटे क्यूब्स में। इसी तरह से मैंने गोभी को भी अच्छी तरह से धो लिया है और इसके फ्लोरेट्स इस तरह अलग कर लिए हैं। अब दोनों चीज़ें हम अलग रख देंगे। यहाँ पे है मेरे पास तीन मीडियम टमाटर, एक हरी मिर्च, एक छोटा अदरक का टुकड़ा और दो लहसुन की कलियाँ। इन सब चीज़ों को अच्छी तरह से धोकर और एक ब्लेंडर जार में डाल के हम ग्राइंड करके इसका पेस्ट बना लेंगे। अब कढ़ाई में डालेंगे तेल। तो मैं यहाँ दो बड़े चम्मच तेल डाल रही हूँ और आलू और गोभी को हमें फ्राई करना है। तो अलग-अलग फ्राई करेंगे। पहले हम आलू को फ्राई कर लेते हैं। लो मीडियम फ्लेम पर लगातार चलाते हुए इनको फ्राई कर लेंगे। जब ये हल्के से गोल्डन हो जाएंगे तब हम इन्हें निकाल लेंगे। ऐसा करने से आलू गल भी जाते हैं फटाफट और इनका टेस्ट भी बढ़िया हो जाता है। तो हम बना रहे हैं स्पेशल सब्ज़ी, तो उसको थोड़ा अलग तरह से बनाएंगे। अब इसी तरह मैं यहाँ पे गोभी डाल रही हूँ इसी ऑयल में। अगर आपको रेसिपी अच्छी लगे तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर करें। चैनल को सब्सक्राइब करके रखें क्योंकि ऐसी ही क्विक और टेस्टी रेसिपीज़ हम आपके लिए लाते रहते हैं। अब ये गोभी आलू मैं यहाँ पे अलग रख रही हूँ एक प्लेट में। इसी कढ़ाई में मैं यहाँ पे डालूंगी कुछ खड़े मसाले, ज़ीरा, दालचीनी का एक पीस, दो लौंग और सूखी लाल मिर्च लेंगे दो से तीन। ये इसमें डाल के हल्का सा फ्राई करेंगे। इसी के साथ मैं तेज पत्ता भी डाल रही हूँ। अब डालेंगे हींग। तो ये सभी चीज़ें अब यहाँ फ्राई करेंगे जब तक कि बढ़िया सी इनमें से खुशबू आने लगे। अब जैसे ही ये थोड़े फ्राई हो जाएंगे इसमें डालेंगे हम प्याज, जो मैंने बारीक काट के रखी हुई है। तो ये है एक कटोरी प्याज, इसको इसमें डाल देते हैं और इसको भी अब हम सुनहरा भून लेंगे। हल्का सा जब ये फ्राई होने लगेगा तब उस स्टेज पर हम इसमें डालेंगे जो टमाटर का पेस्ट हमने बना के रखा है। तो इस पेस्ट में ऑलरेडी लहसुन, हरी मिर्च, अदरक सब कुछ है, तो इसको हम एक साथ इसमें डाल के और अब भूनेंगे। लहसुन मैंने यहाँ पे दो कलियाँ ली थी क्योंकि वो काफ़ी बड़े साइज़ की थी। अगर छोटे लहसुन हो आपके पास तो आप यहाँ पे पाँच से छः ले सकते हैं। अब धीमी आंच पे टमाटर को अच्छी तरह भूनेंगे। आप देख सकते हैं कि हल्का हल्का ये भुनने लगा है, ऑयल छोड़ रहा है मसाला। तो इस स्टेज पे हम इसमें डालेंगे बाकी के सूखे मसाले। तो अब मैं डाल रही हूँ हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर यहाँ पे डालेंगे हम डेढ़ चम्मच, एक चम्मच नमक डाल देते हैं। कश्मीरी लाल मिर्च मैं एक चम्मच डाल रही हूँ, इससे बहुत ही बढ़िया कलर आता है ग्रेवी में। अब स्पेशल फ्लेवर और टेस्ट के लिए हम यहाँ किचन किंग मसाला डाल रहे हैं। एक चम्मच किचन किंग मसाला या गरम मसाला डालें, आधी चम्मच भुना हुआ ज़ीरा पाउडर डालें। सभी मसाले हमारे कंप्लीट हो गए हैं। अब इन्हें भून लेते हैं हम धीमी आंच पे चलाते हुए। टमाटर और प्याज हमारे सब अच्छे से भुन गए हैं। अब मसालों के साथ भी थोड़ा सा और भुनेंगे। तीन चार मिनट तक मैंने इस मसाले को अच्छी तरह भून लिया है। अब इसमें हम पानी डालेंगे। तो अभी आधी कटोरी पानी डाल रही हूँ मैं, ताकि मसाला जले नहीं और सब चीज़ें आपस में अच्छे से ब्लेंड हो जाएं। अगर आप हमारे चैनल पे इसी तरह की क्विक और टेस्टी रेसिपीज़ और देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर हिट करें, ताकि जैसे ही हम कोई रेसिपी अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले आए।
मसाले ने ऑयल छोड़ दिया है, आप देख सकते हैं, और ये अच्छे से भुन गया है। अब गैस का फ्लेम बंद करके हम थोड़ा सा इस मसाले को ठंडा कर लेंगे, क्योंकि हमें इसमें अब दही डालना है। तो ये दही है जो दो चम्मच मैं डाल रही हूँ। मसाला जब ठंडा हो तभी इसमें डालें। एकदम गर्म मसाले में अगर आप डालेंगे तो दही फट सकता है और फिर ग्रेवी बिल्कुल अच्छी नहीं बनेगी। अब यहाँ मैं इसको बहुत अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। अच्छी तरह से इसको मिक्स देंगे, बिल्कुल फटाफट से चलाना है और फिर गैस का फ्लेम ऑन कर देंगे। तो अब मैंने गैस का फ्लेम ऑन कर दिया है। अब इसमें उबाल आ गया है तो इसको चलाने की ज़रूरत नहीं है। अब इसमें पानी डालेंगे। तो मैं यहाँ पे डेढ़ ग्लास पानी डाल रही हूँ, क्योंकि ग्रेवी जैसे जैसे हम पकाएंगे गाढ़ी होगी। तो अभी ये बिल्कुल परफेक्ट कंसिस्टेंसी है, क्योंकि हम जब इसमें गोभी आलू डालेंगे तो ये पानी एब्जॉर्ब करेंगे और फिर ये गाढ़ी हो जाएगी। तो यहाँ मैं आलू और गोभी अब डाल रही हूँ फ्राई किए हुए। तो अब हमें इनको गलाना है। थोड़ा जब हम फ्राई करते हैं तब भी ये गल जाते हैं। सभी चीज़ें इसमें डाल के एक मिक्स दे देते हैं। अभी आप देख सकते हैं ग्रेवी एकदम परफेक्ट है। अगर आपको ज़रूरत लगे तो बीच में आप चेक करते जाएं और इसमें थोड़ा पानी और बढ़ा सकते हैं। अब गोभी आलू को गलाने के लिए हम इसको ढक के रखेंगे। तो इसको ढक के रख देते हैं करीब सात आठ मिनट के लिए। गैस का फ्लेम एकदम लो रखेंगे। अब मैं इसको चेक कर लेती हूँ। तो ये बहुत अच्छे से बॉईल हो रही है, लेकिन आप देख सकते हैं कि जो गोभी के पीसेस हैं वो अभी पूरी तरह से गले नहीं हैं। आलू थोड़ा जल्दी गल जाता है, तो हमें इसको थोड़ी देर के लिए ढक के और पकाना होगा। तो मैं फिर से इसको ढक के रख रही हूँ करीब पाँच छः मिनट के लिए। तो इस तरह से आप बीच में चेक करते जाएं। अगर आपको ज़रूरत लगे तो पानी इसी स्टेज पे ऐड करें। अब देख लेते हैं, ये देखिए पाँच मिनट हो गए हैं और अब ये अच्छी तरह से पक गई है। चेक कर लें कि गोभी आलू गला है कि नहीं। बस ये बढ़िया सी सब्ज़ी तैयार है। ऊपर से डालें फ्रेश हरा धनिया और गर्मा गर्म आलू गोभी की सब्ज़ी सर्व करें पराठा, चपाती या फिर चावल के साथ। ये बहुत ही टेस्टी लगती है। ऐसी ही टेस्टी रेसिपीज़ के लिए देखते रहें Swadya Rasoi, जहाँ है स्वाद भी और सेहत भी।